कोरोना वारेस महमारी को रोकने के लिए देश भर में पिछले एक महीने से लौकडाउन चल रहा है इस बीच गिरे मंतराले ने सुकरवार रात देश के लाखो दुकानदारों को खुसखबरी दी है मंत्राले ने एक आदेस जारी कर सनिवार सुभा से सभी राजियों और केंद्र सासित प्रदेसों में रजिस्टर दुकानों को सर्तों के साथ खोलनी के अनुमती दी है हाला कि सौपिंग मॉल्स और सौपिंग कॉम्पलेक्स अभी नहीं खुलेंगे ये छूट केवल उन्हीं दुकानों को है जो नगर निगमों और नगर पालिकाओ के छेतरा दिकार में नहीं आते हैं बताय जा रहा है कि ग्रे मंत्राले का ये आदेस रमजान का महिना सुरू होने के मद्दे नजर जारी किया गया है सरकार ने अपने आदेस में कुछ सरते भी लागू की है इसके मुताबिक सभी दुकाने सम्मंदित राजय और केंदर सासित प्रदेसों के स्थापना धिनियम के तहत रजिस्टर होनी चाहिए इन दुकानों में अधिक्तम 50% स्टाफ को ही काम करने के छूट है साथ ही उन्हें सोचल डिस्टेंसिंग के नियमों का भी पालन करना होगा दुकान में काम करने वालों को मास्क भी लगाना पड़ेगा आदेश में ग्रे सचीव अजे भलान ने सपस्ट किया है कि नगर निगम और नगर पालिकया के सीमा में आने वाले बजार नहीं खुलेंगे यहां की दुकाने लोगडोन की तय तिथी तीन मई तक बंद रहेंगी इसके अलावा सिंगल और मल्टी ब्रेंड मॉल्स भी नहीं खुले जाएंगे यहां देश 15 अप्रेल को जारी दिशा निर्देसों में संसोधन है जिसके तहट 20 अप्रेल से कुछ गतिवीदियों की छूट दी गई थी कोरोना होट स्पोट और कंटेन्मेंट जोन में इस्थित दुकानों को भी खोलने की छूट नहीं मिली है लोगडाउन के दोरान सिर्फ जरूरी सामान वाले दुकानों को ही खोलनी की जाज़त थी इसमें राशन, सबजी और फल की दुकाने सामिल है अब सभी जरूरी और गयर जरूरी दुकानों को खोलनी की अनुमती देने से उमीद है कि कारोबार एक बर फिर से पट्री पर आएगा एक महिने से जारी लोगडाउन के चलते दुकाने बंद रहने से वैपारियों को करोडों का नुकसान हो चुका है आपको बता दें कि से पहले एकी सप्रेल को सरकार ने आवस्यक कदम उठाते हुए इसकूली पुस्तकों की दुकानों को खोलनी के अनुमती दे दी थी इसके अलावा बिजली के पंखे बेचने वाले दुकानों को भी प्रतिबंधों की सूची से बाहर कर दिया गया था गरे मंतराले ने कहा था कि सहरी छेत्रों में स्थित ब्रेड फैक्टरिया और आटा मिल भी लोगडाउन के दौरान काम सुरू कर सकते हैं कोरोना वारिस लोगडाउन का असर बच्चों की पढ़ाई पर ना पड़े इसके लिए सरकार ने ये कदम उठाया था आपको हमारी रिपोर्ट कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं लाइक और शेयर करना ना भूलें इंडिया न्यूज भारिल की रिपोर्ट